कि ऐसे जब 20 साल पहले मैं खड़ा हुआ था ऐसे किसी ऑफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि किसी डिरेक्टर के असिस्टेंट ने पूछा तक क्या है कि मैंने का एक्टर है बुले दिखने से तो लगते नहीं हो एक्टर हो कि तो क्या होता था कि इंडिस्ट्रिए में हमेशा यह क्या सब्सक्राओ एक्टर एक्टर हिरो お陡़ीयॉ होता है और लंबा चोड़ा बल्ले चल्ले होते हैं कि मना हम तो बस ऐसे ही चले गए था ऐसा ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूं इस चीज का के मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहरी की कि मैं आक्टर बनने चाहता हूं तो उन्होंने भी मुझे डी-मॉरलाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपनी क्योंकि पांच फूट का छोटा पतला दूबलस आदमी काला कलूटा मुझे खूद को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जिद थी एक जिद थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्व यही चलन था कि एक्टर तो हीरो तो जो ऐसा होता है लेकिन सब और सिच्वेशन के बावजूद भी गए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब कर रहें वो नहीं करना है तो अलग क्या करूं अलग क्या होना चाहिए उसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत थी जो मैंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में आके ट्रेनिंग ली तीन साल मैंने अंक्टिंग की पढ़ाई की वहां पर और अपनी क्राफ्ट के बारे में समझा के एक्चुली इस प्रेस्नालिटी में अगर मैं लोगों को इंप्रेस करना चाहता हूं उसके लिए एजुकेशन की बहुत जरूरत है या जो भी आप काम कर रहे हूं उसमें क् बारीकी से जानना उसके लिए ट्रेनिंग की एक्सपर्ट की एक्सपीरियंस की जरूरत होती है तो मैंने ट्रेनिंग ली नेशनल स्कूल ओव ड्रामा से और 2000 में मैं पहुंच गया मुंबई मुंबई पहुंचने के बाद जब हम किसी ओफिस में जाते थे आइटिंग उससे पहले चलन नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गये जैसे मैंने बताया क्या ओफिस में खड़ोगे भाई हम एक्टर हैं काम दोगे क्या तो बहुले पहले हुलिया तो देख अपना तू तो य इतनी सी प्रसेनलिटी का पांच पॉट शेंज का अदमी पत्ला दूबला सा मरियल सा कि कभी यह इस तरह के लोग एक्टर भी बन सकते हैं हीरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं एसा चलन था ही नहीं मैं confident था because of my training मैंने training ली थी और अपनी क्राफ्ट के बारे में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज़ का सिर्फ कॉन्विडेंस था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो यह 10 साल यह 20 साल यह 30 साल तीस साल के बाद नंबर जुरूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को टार्गेट नहीं किया टार्गेट नहीं दिया मैंने कि अगर दो साल करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा फिल्ड अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस आशन होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चाहलो ना तो पूरी दुनिया जुग जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी के जिद के लिए इस आदमी के जिद के आगे जुगना पड़ेगा और पूरी दु परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इम्तहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे-छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटों में निप्टारा हो जाएगा हमेशा आपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकंफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इंपॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिद्दत पैशन आपके अंदर होने चाहिए हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए हैं यह सिफ इसी बिना पर हुए है पागलपन के जरिये ही हुए है इसारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप experiment करते हैं तो failure भी होते हैं कई बार failure होते हैं कोई एक experiment करने के लिए को एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहला है बहुत बार failure हुए हम लोग लेकिन at least हमें इतने सारे failure होने से इतने तरीके पता चले कि इन तरीकों से सकसी नहीर मिल सकती थे फर एकज़ामपल एडिसन ने जब बल्ब का विश्कार किया तो सो बार एक्सपरिमेंट आपनी जिन्दीगी में सो बार एक्सपरिमेंट करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे तो एट लिस्ट उसको यह उसके साथ साथ उसको यह भी पता चला कि सो जो तरीके हैं कि सो तरीकों से बल्ब नहीं बनता यह भी पता चला उन फैलियर समस्क। जब हम लोग मुंबई आये तो हमें मालूम था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है है हमारे father दादा परदादा तो film industry नहीं हमीं हैं तो हमें क्या करना चाहिए इसलिए लोगों के बीच में गुसे रहते थे आम लोगों के बीच में गुसे रहते थे उनका experience सुनते थे उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकंड के रोल करके घर में आके बढ़ जा तो पूरे साल का खाली बढ़ते रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी कि लोगों के बीच में रहते थे लोगों की बीच में रहने से यह आसास हो आवे के तरह तरह के लोग हैं लेकिन हमारीं इंडिस्ट्री में सिर्फ एकी तरह की अक्टिंग उति है हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे हां तो मुझे लगा यार मैं तो ट्रेंड भी हूँ मुझसे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूं तो यह तो सबसे अच्छा सूत रहे हैं यह तो इससे में से वो एक इंसान होगा चुछी में वटा करें बाज साब ठाक रहुँ होन्ग उसमें मंतो होगँ है गणिश गैतुंडें होगा हुए है उस्जी में फैदल हान होगा उसी में माजूमदार साब होंगे तो इस तरह के ये कब हुआ जब मैंने लोगों को अब्जर्व करना शुरू किया लोगों के बीच में रहें कि मैं 15 साल के बाद जो मेरी लाइफ थी जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था आप फॉर्चुनेट अपने आपको समझने लगा था कि थैंक गॉड कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौका मिला को तो कभी भी आई थिंग मुझे लगता है कि कभी भी कि जब आप इस्टेगल कर रहे होता है वो एक मौका होता आपके पास वो एक चांस होता आपके पास कि कैसे उस उसमें आप अपना अब्जर्वेशन एक्सपीरियंस जब आपको काम मिलेगा वो उसमें लगाएंगे आप तो मेरी लाइफ बहुत ही आज जब मैं सोचता हूँ कि यार यह तो बहुत ही अच्छा हुआ दो जो पंदरा दस बारा साल मैंने बिना काम के गुजारे जो लोगों के बीच में रहा था मैं आज वो काम आ रहा है मेरे जहां जरा सो कोई कारेक्टर मिलता है तो आदमी इसलिए करता है उनसे के उनको लगता है कि यह तो मेरे पडोस का यह आसपास का यह बंदा मैंने देखें इस तरह के लोग आई तिंग यही हमारी सबसे बड़ी जीत है एस अन एक्टर अपकोस इस्टेगल में बहुत सारी चीज़े सेक्रिफाइस करनी पड़ती है क्योंकि खुझली आपको हुई है आप ही को मिटानी पड़ेगी आप जो आप हैं वह आपने बनना चाहा था और अगर डिसपॉइंट्मेंट आ रहे हैं तो आप तो कंप्लेन भी नहीं कर सकते क्योंकि आप ही ने चाहा था यह बनना तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ क्यार छोड़के चले जाते हैं कुछ काम मिलनी रहा क्या हो रहा है कुछ पता नहीं मिल पाएगा या ने मिल पाएगा फिर यह होता था कि नहीं मेरी मदर जो है ना एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा तब मोबाल लुबाई नहीं आयते पेजर पेजर आयते तो पेजर यहां पर लगाके चलते थे हम लोग जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है ना थोड़ा सा फ्रस्टीशन में है डिप्रेशन में है क्योंकि काम नहीं मिल रहा तो मेरी माँ मुझे एक लटर लिखती थी कि कच्छ लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी कि 12 साल में कच्रे के दिन भी बदलते हैं तो तो इंसान है तो तेरा दिन भी बदलेगा तो उन सब चीजों को देखके कोई एक शेर कोई कोटेशन कोई इस तरह की जो मोटिवेशन मोटिवेट करती है जो लाइन साथ को उनका रहना उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि वहीं चीज़ आपको मोटिवेट करती हैं आगे बढ़ाने के लिए और और मैं जिस गाउंस आया था डिस्टिक मुझभफरनगर के छोटा सा गाउं था बुड़ाना जब हमने शुरुआत की थी महां पर जब मैं था वहां पर महां पर लाइट भी नहीं थी एक गंटे के लिए रात में कभी आ गई या एक महने के बाद हलका सा मूँ दिखाके च तो फिर दिल्ली हमारcom मतलब छौटा-सा उससे बड़ा शहर भी हम्हँ हुआ ऐसा लखता था पतनी किया है अना डर लगता था मैं जैसे मुम्बई में आया था बबंदरह दिं तो ह्धार वार नहीं निकला थो क्योंकि इतनी स्पीड देख रात हमें कि इतनी स्पीड में कर दो हम चलिनी पाएंगे इस शार के साथ शायद हम कनेक्ट नहीं कर पाएंगे बिल्कुल भी अ कुल इसथा के डर थे और लिकान ऐसी जगा पर एसी जगा पर आ गए थे कि अप जाना भी मुश्किल था मलब वापस नहीं जा सकते थे वापस घर खर चल गए तो तेडर के जो मेरे दोस्त थे वो बोलते कि यहां कि वापस आगे तुम है जैसे बहूं सारे कि पहले ही बोलते थे वो लोग कि शकल देख ले फिर हार के सामने चला गया तो क्या बहुत वह जुख लेंगे कि हमने तो पहले मना किया था कि मज जूर्ज शकल थी तदुमेघ्टर कектив यह बहुत सारी डर ते जिसकी वजह से मैं अपने ना तो गाउं नहां से ट्रेनिगली थी दिल्ली से नमढ जाता था मैं इसने जो भी है मरना जीना मुंबई में होगा का रे यहां सक्सेस की सकसेस अगर तीस साल बाद भी मिलेगी उसके लिए भी मतलब तयार रहना चाहिए सक्सेस की को डेटени नहीं होती कोई तारीख नहीं होती को टार्गेट नहीं होता कि इतने दुनों में मिल जाएगी इन्सान का काम होता है आई थी मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो और पैशन पैशन के साथ जिस भी आप काम में हो जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें पैशन पैशन के साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है क्योंकि पैशन से क्या होता जिस भी आप फील्ड में होते हैं उसकी डिटेल से डिटेलिंग्स मिलनी शुरू होती है जैसे जब आप समंदर में देखते हैं समंदर देखते समंदर की जब गोता मारते नीचे जाते हैं तो आपको एक धीरे-धीरे बहुत कुछ दिखाये देना शुरू कि एसी आपका भी फीड है कोई बहुत असे होता है उसमें असीम संभाव नहीं होती है इतनी पॉसिपीट्यस होती है कि आप है आई थिंग दुनिया का हर काम में इतनी पॉसिव सिर्फ अगर एक दरजी है पैंट सीता है एक हजार तरीकी की पैंट सी सकता है वो अगर वो चाहे तो आगर उसने नहीं चाहा तो वो जो ट्रेंड चला रहा है वो इसी ता जाएगा लिए अगर उसने चाह लिया कि मैं ऐसा कुछ मैं ऐसा कुछ करता हूं तो एक हजार तरीकी के पैंट उसी में एक हजार तरीकी किसी देगा वो पैंट ऐसे हर फील्ड में पॉसिबिलिटिस बहुत होती है और एक पर्फेक्शन होता है फर ग्सांपल जैसे हम लोग हम लोग को इसलिए लिए कि पर्फेक्शन आजा अपने काम में जैसे एक मैंने एक्जामपल सुना था कि यह छोटी-छोटी चीज़ें जो मैं बता रहा हूं यह चूंकि मैंने बच्पन में सुनी थी उन पर दिवा उनी को अपनी लाइफ बना के आगे बढ़ा तो आज यहां पर हू बताते हैं कि एक बहुत बड़े इस फतैं यह सच है जूट है मुझे इतना जाहतने मालूम भर को वब बहुत बड़े एंसान वह हैं लेकिन उपहले मोची थे जूता से थी थे लेकिन जूता जहां से सीते थे ना वहां से कभी फटता नहीं था वह बले दूसरी जगा से फट जाए लेकिन वहां से नहीं फटता था क्योंकि उसका पैशन था जूता सीना काम भले वह है वह लेकिन उसकाम में भी उनका उनका पैशन है तो इसी वजह से इतने पॉपुलर होते चले गए क्यार जूता फड़के लिकिन सिल्वाना वहीं जाके है क्योंकि आगर उन्हें सी दिया वहां पर जिन्देगी पर वहां से जूता नहीं फड़ेगा तो छोटी-छोटी चीजों में यह जो परफेक्शन पैशन यह सारी चीज़ों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे ले जाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीजों का होना बाके बहुत जरूरी होता है फिर एक्सपीरियंस आपका आपकी नॉलिज जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी मैं सॉरी डूस है बट मेरा खुद का मानना है कि मैं लग पर बिलिप नहीं करता हूँ कि मेरे सामने आज तक मेरी मेरे सामने लहकी ली कोई चीज नहीं हुई कि मैं लगज हो यहां तक पहुच गया है और भी अचर्ण्छी कि मैंने उसके लिए मेहनक कि है, मैंने उसके लिए knowledge कठी की है, मैंने उसके लिए training ली है. अगर luck पे depend करता ना मैं, तो अपने एक room में रहता हैं, आर लक्त जब होगा तो हो जाएगा, ऐसे थोड़े नहोता है.